हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा इंडिया की New India Literacy Programme के बारे में, जिसे अभी रिसेंटली यहाँ पे अप्रूवल मिल गया है। दोस्तों बता दूं कि ये जो पूरी स्कीम है ये पूरे तरीके से Centrallysponsoredscheme है, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट भी हो जाती है क्योंकि जो सारा पैसा है ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ये लगाने वाली है। ओके, तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, क्या है ये, कैसे ये इंप्लीमेंट होगी, इस प्रोग्राम में क्या चीज़ें अलग हैं, काफ़ी कुछ आपके साथ डिस्कस करूंगा जिससे कि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस टॉपिक को लेके ये काफ़ी क्लियर हो सके। ओके, और अगर कोई भी डाउट आपका रहता है, आपको कोई भी यहाँ पे जो चीज़ है वो समझ में नहीं आती है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए बढ़ते हैं अब आगे। तो उससे पहले बता दूं आप लोग को कि Unacademy Lite version आपके लिए लाया गया है, जहां पे अगर आपका कोई एक पर्टिकुलर एरिया जो कि वीक है उसकी अगर आप लोग को तैयारी करनी है तो वो भी आपको Unacademy करने का मौका देगा। ओके, हमारा कोड यूज़ कीजिएगा, आप लोग को काफ़ी बेनिफिट मिलेंगे। STUDY IAS हमारा कोड है। साथ ही दोस्तों 3 अप्रैल को UCSC CSC compact भी होने वाला है, तो यहाँ पे आप, यहाँ पे भी आप एनरोल कर सकते हैं हमारे कोड STUDY IAS के साथ। कोई भी दिक्कत है आप नंबर पे कॉल कर सकते हैं और ईएमआई जैसी फैसिलिटी भी Unacademy आप लोग को दे रहा है। साथ ही गाइडेंस प्रोग्राम है जो कि चालू हो गया है, तो आप जल्दी जाकर Register कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आप लोग को देखने को मिलेगा। और Unacademy स्टोर है दोस्तों, वो भी दिल्ली में खुल चुका है, तो जो बच्चे आसपास हैं वो जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, साइट को देख सकते हैं, एक अच्छा एक्सपीरियंस भी उन्हें देखने को मिलेगा। अब देखिए दोस्तों क्या हुआ है, तो Union of India ने यहाँ पे अप्रूव कर दिया है Centrally Sponsored Scheme जिसका नाम है New India Literacy Programme. Okay, अब बता देता हूँ आप लोग को कि ये जो आप कह सकते हैं प्रोग्राम है दोस्तों पूरे तरीके से, ये पहले आप कह सकते हैं जो अगला हमारा आएगा 22 से लेके 27 वाला जो फाइनेंशियल ईयर रहेगा वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा, जिससे कि क्या हो सकता है कि ये एक इंटीग्रेशन रहेगा Adult Education जो था आपका National Education Policy 2020 का, उसके साथ। जो Education ministry है उसने बोला है कि वो यूज़ करेगी आप कह सकते हैं Education for All rather than adult education को। ओके, मतलब कि सबके लिए एजुकेशन है, सिर्फ Adult Education नहीं है, इस बात को भी Education ministry ने बताया है। इससे पहले बता दूं आप लोग को कि जो पहले टर्मिनोलॉजीज यहाँ यूज़ करी जा रही थी वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आप कह सकते हैं एप्लीकेबल थी एडल्ट के लिए, लेकिन अब Education for All जो है ये हर एक एज पे है। ओके, सब लोगों को यहाँ पे जो पढ़ने की बात है वो करी गई है। ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये सपोर्ट करेगा यहाँ पे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को कि वो प्रमोट कर सकें लिटरेसी को अमंग non-literates के बीच में, जिनकी यहाँ पे जो एज ग्रुप है वो 15 या फिर उससे ज़्यादा का है।
कवरेज दोस्तों बता दूं आप लोग को कि ये लगभग पूरे कंट्री में पाँच करोड़ जो यहाँ पे नॉन लिटरेट्स हैं उन्हें कवर करेगा और इम्प्लीमेंटेशन जो पीरियड है दोस्तों वो बाईस तेईस और छब्बीस सत्ताईस तक का बताया गया है, पाँच साल का रखा गया है जिसमें ये इम्प्लीमेंट भी होगा। फंडिंग फंडिंग की बात करें दोस्तों तो जैसा कि बताया आपको कि इसके लिए यहाँ पे फाइनेंशियल आउटले भी रखा गया है जो कि लगभग 1037 करोड़ का है, जिसके अंदर सेंट्रल का जो शेयर रहेगा वो 700 करोड़ का रहेगा और स्टेट का जो शेयर रहेगा वो 337 करोड़ का हमें देखने को मिल रहा है। पांच कंपोनेंट है दोस्तों इस स्कीम के। पहला कंपोनेंट आपका फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी हो गया आपका, फिर आपका critical life skills, vocational skills development, basic education और कॉन्टिन्यूइंग एजुकेशन। तो ये जो पांच कंपोनेंट है इस स्कीम के उसे रखे गए हैं और इनके बेसिस पे ये जो पूरी स्कीम है ये इंप्लीमेंट भी होगी। कुछ यहाँ पे फीचर्स हैं इस पूरे स्कीम के जो कि इसे स्पेशल भी बनाते हैं, जैसे कि इसके अंदर जो इन्वॉल्वमेंट रहेगी वो स्कूल स्टूडेंट्स की रहेगी, प्री सर्विस स्टूडेंट्स की रहेगी ऑफ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन वाले, स्कूल टीचर्स की होगी, आंगनवाड़ी और आशा वर्कर की। स्कूल जो है दोस्तों वो यूनिट रहेगी जो कि इम्प्लीमेंट करेगी इस स्कीम को, और आईसीटी के साथ ऑनलाइन इम्प्लीमेंटेशन भी करवाया जाएगा स्कीम का through online teaching, learning and assessment system के साथ, जहां पे जो रिसोर्सेज वगैरह हैं ये डिजिटल मोड्स में भी दिए जाएंगे। आप कह सकते हैं TV, radio, cellphone based, free और ओपन सोर्स ऐप पोर्टल्स, इन सभी के तहत यहाँ पे जो शिक्षा है ये दी जाएगी। इम्प्लीमेंटेशन की बात करें दोस्तों तो ये जो आप कह सकते हैं स्कीम है ये पूरे तरीके से इम्प्लीमेंट करी जाएगी, आप कह सकते हैं वॉलंटियर थ्रू पे, ऑनलाइन मोड पे रहेगी। ट्रेनिंग, ओरिएंटेशन, वर्कशॉप वॉलंटियर्स का जो कि इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, ये सब ऑर्गेनाइज्ड होगा फेस टू फेस मोड में। हर एक मटेरियल और जो सोर्स है यहाँ पे रिसोर्स है वो सब डिजिटली दिया जाएगा। स्कूल जो है वो इम्प्लीमेंट करवाएगी इस इसकी आप कह सकते हैं स्कीम को, और साथ ही साथ स्कूल्स को भी यूज़ किया जाएगा कि वो कंडक्ट करवा सकें सर्वेज बेनिफिशरीज को लेके, वॉलेंटरी टीचर्स को लेके। ज़रूरत क्या है इसकी दोस्तों, हम लोग ये जो प्रोग्राम है ये क्यों कर रहे हैं? देखिए जो सेंसेक्स आया था 2011 वाला, उसके अंदर यहाँ पे जो absolute number of non literates का था हमारे कंट्री में, जिनकी एज 15 या फिर उससे ज़्यादा की है, उनका बताया गया था 25.76 करोड़, जिसके अंदर मेल की संख्या थी 9.08 करोड़ और फीमेल की थी 16.68 करोड़ की। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि हम लोग एज अ पर्सन किसी को यहाँ पे प्रोग्रेस में कर सकें, उन्हें सर्टिफाइड कर सकें, लिटरेट बोल सकें, उनके लिए हमें यहाँ पे आप कह सकते हैं 7.64 करोड़ अंडर साक्षर भारत प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करा गया 2009-10 और 2017-18, पाँच साल के पीरियड में। और ये एस्टिमेट लगाया गया करंटली लगभग 18.12 करोड़ जो अडल्ट हैं, जो कि अब भी नॉन लिटरेट रहे हैं इंडिया में, उनको यहाँ पे आप कह सकते हैं शिक्षा देने की बात करी गई है।
तो दोस्तों यही है पूरी ये स्कीम, ये पूरा जो प्रोग्राम है जो कि इंप्लीमेंट होगा और इसके तहत ही लोगों को भी शिक्षा दी जाएगी, जिससे हम लोग कह सकते हैं जो ओवरऑल डेवलपमेंट है हमारी कंट्री की वो हमें देखने को मिलेगी। क्योंकि किसी भी कंट्री को अगर यहाँ पे डेवलप होना है, किसी कंट्री को अगर कुछ करना है अपने लिए, तो सबसे पहले उसे लोगों को शिक्षित करना पड़ेगा, एजुकेशन देनी पड़ेगी, जिससे कि हर एक इंसान जो है वो अपने फैसले कर सके। और ये चीज़ ज़रूरी है कि सरकार इसके लिए कदम उठाए और ऐसे जो प्रोग्राम हैं ये भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। ओके, तो आई होप कि आपको चीज़ समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.